साथ्यों आज केंदर में जो सरकार है वो किसानों के खर्चे कम करने के लिए उनके खर्चों में हाथ बटाने के लिए पूरी इमांदारी से काम कर रही है PM किसान सम्मान निधी दुनिया की सबसे बड़ी योजना है जिसमें किसानों के बैंक खातों में सीधे पैसे ट्रांस्फर किये जाते हैं आज की 14 वी किस्त को जोड़ दें तो अब तक 2,60,000 करोड रुपिये किसानों के बैंक खाते में सीधे बेजे गए है इन पैसों ने छोटे छोटे अनेक खर्च निप्टाने में किसानों की बड़ी मदद की है हमारी सरकार कैसे अपने किसान भाईयों के पैसे बचा रही है इसका एक उधारन यूरिया की कीमते भी है और देश भर के किसान मुझे सुन रहे है मेरी बात को ध्यान से सुनें आप जानते हैं कोरोना की कितनी बड़ी भैंकर महामारी आई उसके बाद रूस और उक्रेन का यूत्त हो गया और इसके कारण बाजार में बहुत बड़ी उथल पातल हो गई खास करके फर्टिल्याइजर के खेत्र में तो तुफान मज गया लेकिन इसका असर हमारी सरकार ने किसानों पर नहीं पड़ने दिया मैं देश के अपने हर किसान भाई बहन को खाद कीमतों की ये सच्चाई बताना चाहता हूँ आज भारत में यूरिया की जो बोरी हम किसानों को 266 रुपिय में देते हैं उतनी ही यूरिया हमारे पडोस में पाकिस्तान के किसानों को करीब करीब 800 रुपिय में वो बोरा मिलता है आज भारत में यूरिया की जो बोरी हम किसानों को 266 रुपिय में देते हैं उतना ही यूरिया बंगला देश के किसानों को वहां के बाजार में 720 रुपिय में मिलता है आज भारत में यूरिया की जो बोरी हम किसानों को 266 रुपिय में देते हैं उतनी ही यूरिया की बोरी चीन में किसानों को 2100 रुपिय में मिलती हैं और आप जानते हैं अमेरिका में यूरिया की यही बोरी आज कल कितने रुपिय में मिल रही है यूरिया की जिस बोरी के लिए आप 300 रुपिय से भी कम देते हैं उसी बोरी के लिए अमेरिका के किसानों को 3000 रुपिय से ज़्यादा देना पड़ता है कहा 300 और कहा 3000 हमारी सरकार यूरिया की कीमतों की वज़र से भारत के किसानों को परेशानी नहीं होने देगी और इस सच्चाई को देश का किसान देख रहा है हर दिन अनुभव कर रहा है जब यूरिया खरीदने जाता है न तो उसे पक्का विश्वास होता है कि ये मोदी की गारंटी है गारंटी किसको कहते हैं वो किसान को पूछोगे तो पता चलेगा टसूछरों पुक्ती कि लाँ पता है और जाकी की वात्तों बाहँ धुक्तOT